नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने न्यूज़ चैनल Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जो दिल्ली से आ रही है। पीतमपुरा इलाके में शिवा मार्केट में आग लगी है। इस वक्त की बड़ी खबर Aaryaa News के जरिए आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है। आपको बता चले, शिवा मार्केट में इलेक्ट्रॉनिक्स शोरूम में आग लगी है। दमकल की लगभग जानकारी के अनुसार 16 गाड़ियां वहां पर मौजूद है जो आग को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही हैं। आग पर काबू आपको बताते चले पाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि आग लगने से किसी तरीके की हताहत की खबर अभी तक सामने नहीं आई है। शोरूम में लाखों का रखा सामान जो है वो जलकर खाक हो चुका है, ऐसी जानकारी सामने निकल कर आ रही है। इस वक्त की बड़ी खबर Aaryaa News के जरिए आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता चले, पीतमपुरा के शिवा मार्केट में आग लगी है। आग इतनी भीषण थी कि लाखों का रखा जो सामान था शोरूम के अंदर का वो जलकर खाक हो चुका है। शिवा मार्केट में इलेक्ट्रॉनिक शोरूम में आग लगी है। इस वक्त की बड़ी खबर Aaryaa News के जरिए आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। आग बुझाने के लिए दमकल की लगभग 16 गाड़ियां वहां पर मौजूद है। आग को काबू करने की कोशिश लगातार की जा रही है। चलिए विस्तार से खबरों की तरफ रुख करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी एक बार फिर यूपी का दौरा कर सौगात देने वाले हैं। मोदी 20 अक्टूबर को कुशीनगर का दौरा करेंगे। वे यहां पर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन भी करेंगे। इसके अलावा एक मेडिकल कॉलेज की आधारशिला भी रखेंगे। आपको बताते चले, एक वरिष्ठ अधिकारी ने शुक्रवार को बताया था कि उद्घाटन समारोह के दौरान यहां जो पहल पहला विमान उतरेगा उससे श्रीलंका के राष्ट्रपति, 125 सदस्यीय श्रीलंकाई प्रतिनिधिमंडल और द्वीप राष्ट्र के बौद्ध तीर्थयात्री यहां पहुंचेंगे। प्रधानमंत्री सात हेक्टेयर के बड़वा फार्म से एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के उद्घाटन के मद्देनजर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को यहां कुशीनगर के जनप्रतिनिधियों, बीजेपी नेताओं और पदाधिकारियों के साथ बैठक भी ली थी। मुख्यमंत्री ने सांसदों और विधायकों को कुशीनगर में रुककर तैयारियों का जायजा लेने की बात कही। मुख्यमंत्री 12 या 13 अक्टूबर को कुशीनगर का दौरा कर सकते हैं। योगी ने कहा है कि उद्घाटन समारोह के दौरान इस हवाई अड्डे पर जो पहला विमान उतरेगा उससे श्रीलंका के राष्ट्रपति और श्रीलंकाई प्रतिनिधिमंडल यहां पहुंचेंगे। आपको बता चले, बैठक के दौरान कुशीनगर से सांसद विजय दुबे, देवरिया से सांसद डॉक्टर रमापति राम त्रिपाठी, कुशीनगर में भाजपा के जिला अध्यक्ष प्रेमचंद्र मिश्रा और अन्य विधायक भी बैठक में मौजूद थे। तो योगी के बयान के विरोध में यूपी में सभी जिला कांग्रेस कमेटियां भगवान वाल्मीकि मंदिर में सफाई करेंगी। कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव और उत्तर प्रदेश मामलों की प्रभारी प्रियंका गांधी के झाड़ू लगाने पर सीएम योगी आदित्यनाथ के बयान के विरोध में यूपी कांग्रेस की सभी जिला कांग्रेस कमेटियां अब विरोध कर रही हैं। आज भगवान वाल्मीकि मंदिर में सफाई करेंगी जाकर के। गोरखपुर में शुक्रवार को एक आपको बता चले निजी चैनल को से दिए इंटरव्यू में कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने सीतापुर पीएससी गेस्ट हाउस में झाड़ू लगाने पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि लोगों ने उन्हें इस लायक छोड़ा है। प्रियंका ने शुक्रवार को ट्वीट कर कहा, आज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने जातिवादी बयान देकर अपनी दलित विरोधी मानसिकता दिखा दी। कल उत्तर प्रदेश की सभी जिला कांग्रेस कमेटियाँ भगवान वाल्मीकि मंदिर में साफ सफाई करेंगी और देश के करोड़ों दलितों और महिलाओं का अपमान भारत बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो वहीं लखीमपुर खीरी हिंसा मामले का मुख्य आरोपी अभी तक फरार चल रहा है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्र पर शुक्रवार को क्राइम ब्रांच के दफ्तर में पेश होना था, आपको बताते चले, लेकिन वह कल भी वहाँ पर नहीं पहुँचे थे। उनके रिश्तेदारों का कहना था कि शनिवार को वह दफ्तर में पेश होंगे और इसके साथ साथ इस बीच बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने लखीमपुर कांड को लेकर बड़ा बयान दिया। नड्डा ने कहा है कि कानून से ऊपर कोई भी नहीं है और दोषी पाए जाने पर सबके खिलाफ कार्रवाई होगी। नड्डा ने यह बातें कह दी हैं और वहीं उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने लखीमपुर खीरी की घटना को दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए कहा है कि इस घटना की किसी को दोषी नहीं बख्शा जाएगा, जो भी दोषी होगा उसे बख्शा नहीं जाएगा, ये कहा है केशव प्रसाद मौर्य ने। उन्होंने कहा, मुख्य आरोपी आशीष मिश्रा की गिरफ्तारी नहीं होने को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार को भी कड़ी फटकार लगाई। शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में लखीमपुर खीरी मामले पर सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार की ओर से पेश हुए वकील हरीश साल्वे से पूछा कि अगर किसी भी धारा 302 के तहत आरोप है किसी पर तो क्या उसे नोटिस देकर बुलाया जाता है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्र पर आईपीसी की धारा 302 के तहत मुकदमा दर्ज। धारा 302 हत्या से जुड़ी धारा होती है। आपको बता चले, कोर्ट ने सुनवाई के दौरान यह भी कहा है कि वह जाँच के लिए यूपी सरकार की तरफ से उठाए गए कदमों से संतुष्ट नहीं है। आपको बता दें, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी ने बीजेपी प्रदेश मुख्यालय में कहा है कि मेरा बेटा निर्दोष है। उन्होंने कहा है बेटे की तरफ से नोटिस का लिखित जवाब दे दिया गया है। बेटे का स्वास्थ्य ठीक नहीं होने के कारण वह शुक्रवार को पेश नहीं हुआ। उन्होंने कहा बेटा शनिवार को जाँच एजेंसी के सामने पेश होकर अपने निर्दोष होने का सबूत दे देगा। अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने कहा है कि यह घटना दुर्भाग्यपूर्ण थी, इसका राजनीतिक उपयोग बस किया जा रहा। उन्होंने कहा है कि निष्पक्ष इस मामले की जाँच होनी चाहिए, इसमें पूरा सहयोग करेंगे और दोषियों को कड़ी सजा मिलनी ही चाहिए। किसानों के वेश में कुछ उपद्रवी वहाँ पर इकट्ठा हो गए थे। तो वहीं दूसरी तरफ लखीमपुर हिंसा को लेकर नवजोत सिंह सिद्धू मौन अनशन पर बैठ गए हैं। बता दें कि पंजाब कांग्रेस प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू ने गुरुवार को ही ऐलान कर दिया था कि अगर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे की गिरफ्तारी नहीं होती है तो वो भूख हड़ताल पर बैठ जाएँगे। हालाँकि आपको बताते चले, अब कांग्रेस के बाद शिरोमणि अकाली दल के नेता मृतक किसानों के परिजनों से मिलने लखीमपुर रवाना हो गए। सांसद हरसिमरत कौर बादल के नेतृत्व में शियत नेता लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात करेंगे, जहाँ उनके द्वारा घटना के लिए जिम्मेदार सभी आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की जाएगी। बता चले कि शिरोमणि अकाली दल अध्यक्ष सुखबीर बादल ने कहा था कि प्रतिनिधिमंडल उत्तर प्रदेश सरकार से मुलाकात करेगा और उन पर दबाव बनाएगा कि वे इस भयावह कृत्य के दोषियों को तुरंत गिरफ्तार करें।
खबरों में आगे बढ़ते हैं। आपको बता चले, कश्मीरी पंडितों के बाद जम्मू कश्मीर में हुई दो शिक्षकों की हत्या का सिख समुदाय ने भी जमकर विरोध किया। दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधन समिति के अध्यक्ष मनजिंदर सिंह सिरसा ने सरकार से सिख समुदाय की सुरक्षा की मांग की। साथ ही कहा है कि सुरक्षा मिलने तक सिख दोबारा काम पर वापस नहीं लौटेंगे। गुरुवार को कश्मीरी पंडितों ने जम्मू के मुथी इलाके में प्रदर्शन किया था और अल्पसंख्यकों के लिए सुरक्षा की मांग भी उठाई थी। जम्मू कश्मीर पीपुल्स फोरम ने भी शिक्षकों की हत्या के खिलाफ गुरुवार को श्रीनगर में विरोध प्रदर्शन किया। श्रीनगर स्थित सरकारी स्कूल की प्राचार्य सुपिंदर कौर का अंतिम संस्कार किया गया। इस मौके पर बड़ी संख्या में मौजूद रहे सिख समुदाय के लोगों ने जमकर विरोध किया। सिरसा ने कहा है कि सिख कर्मचारी तब तक काम पर नहीं जाएंगे जब तक सरकार उनकी सुरक्षा की मांगों को स्वीकार नहीं कर लेता। उन्होंने ट्वीट करके एक वीडियो मैसेज जारी किया और कहा है कि सिख समुदाय में दहशत का माहौल है। सिरसा ने कहा है कि उन्हें केवल इसलिए मारा गया क्योंकि वे नॉन मुस्लिम थे और माइनॉरिटी के लोग थे। वहां पर उन्होंने आज़ादी का जश्न स्कूल में मनाया। उन्होंने जानकारी दी है कि सिख कर्मचारियों की सुरक्षा के संबंध में मुख्य सचिव को भी अवगत कराया जाएगा और गुरुवार को श्रीनगर की ईदगाह इलाके में सरकारी स्कूल की प्राचार्य कौर और एक शिक्षक दीपक चंद को आपको बताते चले गोली मार दी गई थी। इस आतंकी हमले में गंभीर रूप से घायल दोनों शिक्षकों को अस्पताल से ले जाया गया था और जहां अस्पताल में उनकी मौत हो गई थी। तो आपको बताते चले कि देश में आज लगातार दूसरी बार कोरोना वायरस के नए मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है। पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 19,740 नए मामले सामने आए हैं। 248 लोगों की मौत हो गई। कल देश में इक्कीस हज़ार दो सौ सत्तावन मामले दर्ज किए गए थे। और आपको बताते चले कि स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटे में तेईस हजार सत्तर लोग कोरोना मुक्त हो चुके हैं, जिसके बाद एक्टिव केसेस घटकर दो लाख छत्तीस हजार छह सौ तिरालीस हो गए। देश में अब तक तीन करोड़ बत्तीस लाख अड़तालीस हजार आठ सौ इकहत्तर लोग कोरोना को मात दे चुके हैं। तो वहीं अब तक देश को आपको बता चले अब तक कोरोना से चार लाख पचास हजार तीन सौ पचहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। इसके साथ ही केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि देश में कल कोरोना वायरस वैक्सीन की लगभग उन्यासी लाख बारह हजार दो सौ दो डोजेस दी गई थी, जिसके बाद वैक्सीन के डोज का आंकड़ा बढ़कर जो है वो तिरानवे लाख के पार पहुंच गया। बताते चले कि देश के सभी राज्यों की तुलना में दक्षिण राज्य केरल में कोरोना के सबसे ज्यादा मामले दर्ज किए जा रहे हैं। केरल में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के दस हजार नौ सौ चौवालीस मामले आए, वहीं 120 लोगों की जान चली गई, जिसके बाद राज्य में कोरोना से जान गंवाने वाले लोगों की संख्या जो है वो छब्बीस हजार बहत्तर के पार हो गई। राज्य में अब कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या एक लाख सोलह हजार छह सौ पैंतालीस, जबकि अब तक छियालीस हजार इकतीस, छियालीस हजार के आसपास आंकड़े हो चुके हैं।
अफगानिस्तान से सैन्य वापसी के बाद अमेरिका पहली बार तालिबान से बातचीत करने को तैयार हो चुका है। अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने बताया है कि दोहा में शनिवार व रविवार को अमेरिकी डेलीगेशन और तालिबान के नेताओं के बीच अहम मुलाकात होगी। इस दौरान अमेरिकी डेलीगेशन तालिबान पर अमेरिकी नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने का दबाव बनाएगा। इतना ही नहीं, अफगानिस्तान के अंदर महिलाओं के अधिकार और समझौते के तहत अपनी जमीन का किसी देश के खिलाफ इस्तेमाल न करने का भी दबाव तालिबान के ऊपर बनाया जाएगा। हालाँकि विदेश मंत्रालय ने यह साफ कर दिया है कि इस मुलाकात का यह आशय नहीं है कि अमेरिका तालिबान को मान्यता देने जा रहा। अधिकारियों का कहना है कि तालिबान को मान्यता उसकी सरकार के कामकाज को देखते हुए दी जाएगी। विदेश मंत्रालय के अधिकारी का कहना है कि इस मुलाकात का अहम उद्देश्य अफगानिस्तान में फंसे अमेरिकी व अन्य विदेशी नागरिकों की सुरक्षित निकासी को तैयार करना है। बताया जा रहा है कि डेलीगेशन इसी मुद्दे को तालिबानी नेताओं के सामने जोर शोर से रखेगा। तो देश में कोयले की कमी का असर अब विद्युत उत्पादन संयंत्रों पर साफ दिखने लगा है। कोयले की कमी के चलते कई राज्यों में अभी से बिजली का संकट खड़ा हो गया है। झारखंड में कोयले की कमी के चलते दो मेगावाट से लेकर 430 मेगावाट तक की लोड शेडिंग करनी पड़ी। इसके कारण झारखंड के गांवों में अभी से 8 से 10 घंटे की कटौती की जा रही है। कोयले की कमी का असर आपको बताते चले बिहार में भी देखने को मिला। बिहार में पांच गुना अधिक कीमत चुकाने पर भी बिजली कंपनियां पूरी सप्लाई नहीं दे पा रही। तो वहीं ऊर्जा विकास निगम ने बताया राज्यों की ओर से जितनी डिमांड की जा रही है उसके मुकाबले काफी कम बिजली सेंट्रल पूल से ली जा रही है। बिजली संकट का असर नेशनल पावर एक्सचेंज पर भी दिखेगा। पूरे भारत में लगभग 10,000 मेगावाट बिजली की कमी महसूस की जा रही है। बिजली की कमी के चलते नेशनल पावर एक्सचेंज में प्रति यूनिट बिजली की दर में वृद्धि देखी जा रही। सामान्य तौर पर आपको बताते चले कि पांच रुपए यूनिट जो बिजली मिलती थी अब वो बीस रुपए यूनिट तक पहुंच चुकी है। हालात यहां तक गंभीर हो चुके हैं कि त्योहारों के कारण आने वाले दिनों में बिजली संकट और गहरा सकता है।